Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study practice set number ये 318 है। ये टेस्ट सीरीज UPPSC PCS के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस टेस्ट सीरीज की। Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 318 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। पहला प्रश्न है यहाँ पर 3-4 स्टेटमेंट वाला। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। हमें पृथ्वी से बांधे रखने वाला बल, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति, सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, चंद्रमा तथा सूर्य के कारण ज्वार भाटा। उपरोक्त में से किन घटनाओं की व्याख्या गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम से की जाती है? बताइए। सार्वत्रिक नियम से, गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम से की जा सकती है। International sorry universal law of gravity. हमें पृथ्वी से बांधे रखने वाला बल, ठीक है। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति ये भी है, सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, चंद्रमा तथा सूर्य के कारण ज्वार भाटा, इन सभी घटनाओं की व्याख्या गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम से की जा सकती है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। देखिए, उपरोक्त चारों घटनाओं के पीछे का कारण गुरुत्वाकर्षण बल है। इन चारों ही घटनाओं की व्याख्या गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम यानी यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन द्वारा की जा सकती है। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी पर भार की तुलना में होगा 6 गुना अधिक, 66 गुना अधिक, एक बटे छवा भाग, एक बटे छियासठवां भाग। चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी पर भार की तुलना में होगा एक बटे छवा भाग। बी है इसका आंसर। इन सभी टेस्ट की आप फुल टेस्ट पीडीएफ परचेज कर सकते हैं नंबर इस पर व्हाट्सअप करके। देखिए, चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी की अपेक्षा कम होता है, इस कारण चंद्रमा वस्तुओं पर कम आकर्षण बल लगाता है। चंद्रमा पर वस्तु का भार पृथ्वी के भार का एक बटे छवा भाग ही होता है। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला कथन है, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति अपकेंद्रीय बल यानी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण होती है। चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी की अपेक्षा कम है। द्रव्यमान यानी मास पृथ्वी का अधिक है, चंद्रमा का अधिक है? देखिए, चंद्रमा का ही कम है, तो करेक्ट है दूसरा स्टेटमेंट। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति अपकेंद्रीय नहीं बल्कि अभिकेंद्रीय बल के कारण होती है, सेंट्रीफ्यूगल के नहीं बल्कि सेंट्रीपीटल फोर्स के कारण होती है। ये अपकेंद्रीय बल, अधिकेंद्रीय बल, इंग्लिश में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सेंट्रीपीटल फोर्स पढ़ा होगा अपने स्कूल में। तो गलत है पहला वाला, दूसरा वाला केवल सही है।
कथन एक गलत है क्योंकि पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति अभिकेंद्रीय बल यानी सेंट्रीपिटल फोर्स के कारण होती है, न कि सेंट्रीफ्यूगल। अभिकेंद्रीय बल पृथ्वी के आकर्षण बल के कारण मिल पाता है, यानी केंद्र की ओर लगने वाला बल है ये। और पृथ्वी का द्रव्यमान चंद्रमा से अधिक है या चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी की अपेक्षा कम है, तो दूसरा वाला सही है, पहला वाला गलत। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फोर पर, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला कथन है यहाँ पर, गुरुत्वीय बल पृथ्वी तल से ऊंचाई बढ़ने पर और ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर घटता है। किसी वस्तु का द्रव्यमान पृथ्वी पर या अन्य ग्रह पर भी उतना ही रहता है, परंतु भार यानी वेट स्थान के साथ परिवर्तित हो सकता है। कौन सा असत्य है पूछ रहा है। देखिए यह है पृथ्वी बीच से जीरो डिग्री रेखा है, वो भूमध्य रेखा बोल दो इसको, विषुवत वृत्त बोल दो इसको। ऊपर है नॉर्थ यानी उत्तरी ध्रुव, नीचे है दक्षिणी ध्रुव। तो ये बोल रहा है ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर जाने पर ग्रेविटेशन फोर्स का मान घटता जाता है। अब चाहे उत्तरी गोलार्ध में आ जाओ या दक्षिणी गोलार्ध में आ जाओ ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर, और पृथ्वी तल से, मान लीजिए पृथ्वी का कोई तल है, ऊपर की तरफ जाओगे तो ग्रेविटी घटेगी और ध्रुवों से विषुवत रेखा की तरफ जाओगे तब भी घटेगी, यानी ध्रुवों पर अधिक होगी। तो सही है पहला वाला, और दूसरा वाला भी ठीक है, द्रव्यमान तो उतना ही रहता है, वेट में परिवर्तन होता है। ये गलत पूछ रहा है तो गलत कोई है ही नहीं, तो डी लगाएंगे इसका आंसर, कोई भी गलत नहीं है क्योंकि दोनों के दोनों सही हैं। देखिए गुरुत्वीय बल पृथ्वी तल से ऊंचाई बढ़ने पर कम हो जाता है। यह पृथ्वी तल के विभिन्न स्थानों पर भी परिवर्तित होता है। इसका मान ध्रुवों से विषुवत वृत्त की ओर घटता जाता है, यानी पोल्स से इक्वेटर की तरफ जाएंगे तो घटता जाएगा, इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाएंगे तो बढ़ता जाएगा और ध्रुवों पर सर्वाधिक होगा। किसी वस्तु का द्रव्यमान यानी मास प्रत्येक स्थान पर, चाहे पृथ्वी पर या किसी अन्य ग्रह पर, उतना ही रहता है, परंतु उसका जो भार है वेट इसके स्थान पर निर्भर करता है, जो अपरिवर्तित हो सकता है। तो दूसरा वाला करेक्ट है। ठीक है, कैसे चंद्रमा पर जाकर हल्के हो जाते हैं और चल नहीं पाते और गेंद की तरह उछलते हैं, भारहीनता का अनुभव होता है वहां पर। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए, गुरुत्वीय त्वरण का मान निम्नलिखित में से कितना होता है? देखिए गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है नाइन पॉइंट एट, ठीक है। और ये क्या है? यह है सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक का मान, यह है पृथ्वी का द्रव्यमान और यह है पृथ्वी की त्रिज्या। तो गुरुत्वीय त्वरण का मान है 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। गुरुत्वीय सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक का मान है ये, और पृथ्वी का द्रव्यमान है ये, और पृथ्वी की त्रिज्या है ये।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। कागज की एक सीट तथा एक पत्थर को एक समान ऊंचाई से पृथ्वी पर छोड़ने पर निम्नलिखित में से क्या होगा? कागज के कम द्रव्यमान के कारण वह पत्थर के बाद जमीन पर पहुंचेगा। कागज पर लगने वाले घर्षण के कारण वह पृथ्वी के बाद जमीन पर पहुंचेगा। दोनों एक साथ जमीन पर पहुंचेंगे। पत्थर पर लगने वाले अधिक गुरुत्व के कारण वह कागज से पहले नीचे पहुंचेगा। देखिए, कागज से तो पहले नीचे पत्थर ही पहुंचेगा, दोनों एक साथ जमीन पर तो पहुँच भी नहीं सकते। दोनों एक साथ जमीन पर तब पहुंचेंगे जब इनको वैक्यूम में गिराएँगे, निर्वात में गिराएँगे तब पहुंचेंगे। ये लेकिन यहाँ निर्वात का कोई प्रयोग किया ही नहीं गया, उसके बारे में बोला ही नहीं गया। तो कागज पर लगने वाले घर्षण के कारण वह पत्थर के बाद जमीन पर पहुंचेगा। द्रव्यमान वाला हटा दीजिए, गुरुत्व वाला हटा दीजिए, ठीक है। कागज पर लगने वाले घर्षण के कारण वह पत्थर के बाद जमीन पर पहुंचेगा, यानी पहले पत्थर पहुंचेगा। देखिए, पृथ्वी पर कागज की एक शीट तथा पत्थर को समान ऊंचाई के साथ छोड़ने पर, समान ऊंचाई से एक साथ छोड़ने पर कागज पत्थर के बाद जमीन पर पहुंचेगा। ऐसा वायु के प्रतिरोध के कारण होता है। गिरती हुई गतिशील वस्तुओं पर घर्षण के कारण वायु प्रतिरोध लगाती है। कागज पर लगने वाला वायु का प्रतिरोध पत्थर पर लगने वाले प्रतिरोध से अधिक होता है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवन पर। गुरुत्वाकर्षण बल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह नियम सभी पिंडों पर लागू होता है, चाहे वे पृथ्वी में कहीं भी हों। गुरुत्वाकर्षण बल एक क्षीण बल है। क्षीण बल है या प्रबल बल है? पृथ्वी द्वारा लगाया जाने वाला गुरुत्वाकर्षण बल गुरुत्व बल कहलाता है। देखिए, पहला सही है और तीसरा सही है और दूसरा वाला भी सही है। ग्रेविटेशनल फोर्स एक क्षीण बल ही है, प्रबल बल नहीं है। तो डी है इसका आंसर। गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार किन्हीं दो पिंडों के बीच आकर्षण बल उन दोनों के द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। और यह नियम सभी पिंडों पर लागू होता है, चाहे वे विश्व में या पृथ्वी में कहीं भी हों। इस प्रकार के नियम को सार्वत्रिक नियम कहते हैं। इसे कैपिटल जी से प्रदर्शित करते हैं। गुरुत्वाकर्षण बल एक क्षीण बल है जब तक कि बहुत अधिक द्रव्यमान वाले पिंड संबद्ध न हो। पृथ्वी द्वारा लगाए जाने वाले लगाए जाने वाले गुरुत्वाकर्षण बल को गुरुत्व बल कहते हैं। इसे स्मॉल जी से प्रदर्शित करते हैं।
ये स्कूल में पढ़ा होगा आपने, न्यूटन ने गति के कितने नियम दिए थे? दो, तीन, चार, पाँच, मतलब दो, तीन, चार, एक, तीन नियम दिए थे न्यूटन ने। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो न्यूटन ने दिए थे गति के तीन नियम, प्रथम नियम, दूसरा नियम और तीसरा नियम। गति का प्रथम नियम, गति का द्वितीय नियम, गति का तीसरा नियम। पहला नियम क्या है? वस्तु अपनी विराम अवस्था अथवा सरल रेखा में एक समान गति की अवस्था में तब तक बनी रहेगी जब तक कोई बाहरी बल उस पर काम न कर दे। ठीक है, यानी लुढ़क रही है तो लुढ़कती रहेगी, इस तरह तो इस तरह रहेगी जब तक कोई बाहरी और विपरीत बल उस पर कार्य न कर दे। दूसरा नियम क्या है? किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर वस्तु पर आरोपित असंतुलित बल के समानुपाती और बल की दिशा में होती है। तीसरा क्या है? प्रत्येक क्रिया के समान एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। ये दो विभिन्न वस्तुओं पर कार्य करती है। इनके एग्जाम्पल भी पूछ लेते हैं एग्जाम में। अब जैसे ये एक प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर आठ है यहाँ पर, पृथ्वी पर गिरती हुई कोई वस्तु पृथ्वी की ओर आकर्षित होती है। गति के तीसरे नियम के अनुसार वस्तु भी पृथ्वी को आकर्षित करती है, परंतु हम पृथ्वी को वस्तु की ओर गति करते नहीं देख पाते। ठीक है, इस बात की व्याख्या निम्नलिखित में से किससे की जा सकती है? गति के पहले नियम से, गति के दूसरे नियम से, गति के तीसरे नियम से, या इनमें से कोई भी नहीं। इसकी व्याख्या की जा सकती है गति के द्वितीय नियम से। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। गति के तीसरे नियम के अनुसार वस्तु भी पृथ्वी को आकर्षित करती है, लेकिन गति के दूसरे नियम के अनुसार किसी दिए हुए बल के लिए त्वरण वस्तु के द्रव्यमान के व्युत्क्रमानुपाती होता है, अर्थात द्रव्यमान जितना अधिक होगा बल उतना अधिक लगेगा और पृथ्वी की अपेक्षा वस्तु का द्रव्यमान नगण्य है, इसलिए हम पृथ्वी को वस्तु की ओर गति करते नहीं देखते। तो विकल्प बी सही है, यानी गति का दूसरा नियम। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन है, कौन सा इसमें सही होगा? घर्षण बल सदैव वस्तु की गति का प्रतिरोध करता है। सभी वस्तुओं का जड़त्व समान होता है क्या? घर्षण बल सदैव पृथ्वी की गति का प्रतिरोध करता है और सभी वस्तुओं का जो जड़त्व है वो समान नहीं होता। तो सही इसमें पूछा है, केवल एक सही है, जहां जहां दो है उसको हटा दीजिए। देखिए, घर्षण बल सदैव वस्तु की गति का प्रतिरोध करता है, तो पहला वाला करेक्ट है। दूसरा गलत है क्योंकि भारी वस्तुओं का जड़त्व अधिक होता है। मात्रात्मक रूप से किसी वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व की माप है, इसका एसआई मात्रक है किलोग्राम। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। निम्नलिखित में से बल का एसआई मात्रक कौन सा है? ये मात्रक से, एसआई मात्रक से स्टेट पीसीएस में प्रश्न बन जाते हैं, मैच वैच करने के लिए पूछ लेते हैं, तीन चार मात्रक है, सीधे सीधे इस तरह से पूछ लेगा। बल का एसआई मात्रक है न्यूटन, ठीक है, दाब का पास्कल है।
तो भार और बल दोनों का एसआई मात्रक क्या है? न्यूटन। बल का एसआई मात्रक न्यूटन और प्रतीक है इसका कैपिटल एन। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। वस्तु का संवेग उसके द्रव्यमान एवं वेग के वेग का गुणनफल होता है तथा इसकी दिशा वही होती है जो वस्तु के वेग की होती है। दो वस्तुओं का कुल संवेग टकराने की प्रक्रिया में अपरिवर्तनीय या संरक्षित रहता है, कौन सा सही है? अच्छा, इस संवेग, वेग, विस्थापन ये कैसी राशियां ये भी पूछ लेता है, तो ये सदिश राशियां हैं। संवेग एक सदिश राशि है, ये करेक्ट है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इसका आंसर। सदिश अदिश राशियों से भी प्रश्न बन जाते हैं एग्जाम में। देखिए, वस्तु का संवेग उसके द्रव्यमान एवं वेग के गुणनफल, उसके द्रव्यमान एवं वेग का गुणनफल होता है तथा इसकी दिशा वही होती है जो वस्तु के वेग की होती है। और दो वस्तुओं के संवेग का योग टकराने के पहले और टकराने के बाद बराबर रहता है, जबकि उन पर कोई असंतुलित बल कार्य न कर रहा हो। इसे संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं, स्कूल में पढ़ा होगा आपने। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर बारह पर। विद्युत धारा की एसआई यूनिट क्या है? विद्युत धारा की एसआई इकाई है कैंडेला, केल्विन, एम्पियर या एम्पलीफायर। एम्पियर है। देखिए, एम्पियर जिसको कैपिटल ए से प्रदर्शित करते हैं, विद्युत धारा की एसआई यूनिट है और इसका नाम आंड्रे मेरी एम्पियर के नाम पर रखा गया, एक फ्रांसीसी गणितज्ञ और भौतिक विज्ञानी जिन्हें इलेक्ट्रोडायनामिक्स का जनक माना जाता है। एक सेकंड में एक विशेष बिंदु से गुजरने वाला एक कूलम्ब आवेश एक एम्पियर को दर्शाता है। तेरहवां प्रश्न है, क्रिकेट के खेल में कैच लपकने के लिए क्षेत्र रक्षक का गेंद के साथ अपने हाथों को धीरे धीरे पीछे की ओर खींचना न्यूटन के प्रथम नियम का उदाहरण है, न्यूटन के दूसरे या न्यूटन के तीसरे नियम का उदाहरण है? किसका उदाहरण है? प्रथम नियम का नहीं है, न्यूटन के दूसरे नियम का उदाहरण है ये। देखिए, न्यूटन के गति के द्वितीय नियम के अनुसार क्रिकेट के क्षेत्र खेल में क्षेत्र रक्षक तेज गति से आ रही गेंद को लपकते समय हाथ को पीछे की ओर खींचता है, जिससे गेंद के वेग को शून्य करने में अधिक समय लगता है। इस प्रकार गेंद में संवेग परिवर्तन की दर कम हो जाती है, जिससे तेज गति से आ रही गेंद का प्रभाव दर कम पड़ता है। गैलीलियो इटली के एक खगोल शास्त्री थे, दार्शनिक थे, गणितज्ञ थे, ये सभी थे। गैलीलियो इटली के एक खगोल शास्त्री थे, दार्शनिक भी तो थे, गणितज्ञ भी थे, सभी है इसका आंसर, तो डी ही होगा।
गैलीलियो इटली के खगोल शास्त्री, दार्शनिक, गणितज्ञ के साथ साथ कुशल शिल्पकार भी थे। उन्होंने विभिन्न दूरदर्शकों की श्रेणी विकसित करने के साथ साथ प्रथम लोलक घड़ी की संरचना की थी, series of telescope. Question number पंद्रह पर आ जाइए। पृथ्वी सौर मंडल के केंद्र पर स्थित है तथा बुध, शुक्र, बृहस्पति व शनि इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। यह परिकल्पना निम्नलिखित में से किसकी है, जो कि गलत साबित हुई? क्योंकि पृथ्वी सौरमंडल के केंद्र में तो सूर्य है और जो दूसरे ग्रह हैं उसका चक्कर लगाते हैं, तो ये गलत परिकल्पना है टॉलमी की, दूसरी शताब्दी में दी थी। फिर कॉपरनिकस आए, कॉपरनिकस ने बोला कि सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित है, बाकी सारे ग्रह पृथ्वी, बुध उसका चक्कर लगाते हैं। देखिए टॉलमी ने द्वितीय शताब्दी में परिकल्पना की थी कि पृथ्वी सौरमंडल के केंद्र पर स्थित है तथा बुध, शुक्र, बृहस्पति व शनि ग्रह इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। फिर कॉपरनिकस आए, कॉपरनिकस ने सोलहवीं शताब्दी में सौर मंडल का सूर्य केंद्रित मॉडल दिया, यानी सूर्य है सौर मंडल के केंद्र में और बाकी दूसरे ग्रह पृथ्वी सहित उसका चक्कर लगाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। कार्बन डाइऑक्साइड के स्थिरीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। हरे पेड़ पौधे सूर्य की किरणों की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में बदल देते हैं। बहुत से समुद्री जीव समुद्री जल में घुले कार्बोनेट से अपना कवच बनाते हैं। बिल्कुल ये ठीक है, दोनों के दोनों कथन सी है इसका आंसर। देखिए वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा एक प्रतिशत का एक छोटा सा भाग है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड दो विधियों से स्थिर होती है। हरे पौधे सूर्य की किरणों की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में बदल देते हैं और बहुत से समुद्री जीव जल में घुले कार्बोनेट से अपना कवच बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कोई एक गलत है यहाँ पर। वायु ऊष्मा की कुचालक है। वायुमंडल पृथ्वी के औसत तापमान को दिन के समय और यहाँ तक कि पूरे वर्ष भर लगभग नियत रखता है। स्थल की अपेक्षा जल जल्दी गर्म होता है। पृथ्वी की घूर्णन गति तथा पवन के मार्ग में आने वाली पर्वत श्रृंखलाएं हवाओं को प्रभावित करती हैं। बल्कि बिल्कुल पृथ्वी की जो घूर्णन गति है और पवनों के मार्ग में आने वाली जो पर्वत श्रृंखलाएं वो हवाओं को प्रभावित करेंगी। वायु ऊष्मा की कुचालक है। वायुमंडल जो है हमारा वो पृथ्वी के औसत तापमान को दिन के समय यहाँ तक कि पूरे वर्ष भर लगभग नियत रखता है। पृथ्वी पर वायुमंडल है तभी तो जीवन है, ठीक है। मंगल पर नहीं है तो जीवन नहीं है, शुक्र पर नहीं है। स्थल की अपेक्षा जल देर में गर्म होता है, पहले स्थल गर्म होगा।
देखिए, जल की अपेक्षा स्थल जल्दी गर्म होता है, इसलिए दिन के समय स्थल के ऊपर की वायु जल के ऊपर की वायु के अपेक्षा तेजी से गर्म होगी। ये वायु ऊपर उठती है और वहाँ कम दाब का क्षेत्र बन जाता है, जिससे समुद्र के ऊपर की वायु कम दाब वाले क्षेत्र यानी स्थल की ओर प्रवाहित हो जाती है। तो स्थल जल्दी गर्म होता है, जल बाद में। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। ह्यूमस के संदर्भ में निम्नलिखित में से कोई एक गलत है यहाँ पर। यह सड़े गले जीवों का अंश है, यह मृदा की संरचना का मुख्य कारक है, यह मृदा को सरंध्र बनाता है। उपरोक्त में से कोई नहीं, यानी ये सारे के सारे सही होंगे। बिल्कुल ह्यूमस के बारे में तीनों के तीनों सही है, पहला भी, दूसरा भी, तीसरा भी। इनकरेक्ट अपने को ढूंढना है तो कोई भी इनकरेक्ट नहीं है तो डी लगाएँगे इसका आंसर। देखिए, मृदा में सड़े गले जीवों के टुकड़े उपस्थित होते हैं जिसे ह्यूमस कहा जाता है। यह मृदा की संरचना का मुख्य कारक है क्योंकि यह मृदा को सरंध्र बनाता है और वायु तथा जल को भूमि के भीतर जाने में सहायक होता है। ह्यूमस का जो रंग है वो गहरा भूरा या काला होता है। ह्यूमस में करीब साठ प्रतिशत कार्बन, छः प्रतिशत नाइट्रोजन और थोड़ी मात्रा में फास्फोरस और सल्फर होता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड व कार्बन मोनोऑक्साइड अम्लीय वर्षा के मुख्य कारक हैं। धूम कोहरा जो है विशेषकर सर्दी के मौसम में बनता है। वायु में उपस्थित धूल के कणों के साथ साथ प्रदूषकों की अधिक मात्रा में उपस्थिति दृश्यता को कम करती है। देखिए, वायु में उपस्थित धूल कणों के कारण, वायु में उपस्थित धूल कणों के साथ साथ प्रदूषकों की अधिक मात्रा में उपस्थिति दृश्यता को कम करती है, बिल्कुल ठीक है। और धूम कोहरा जो है विशेषकर सर्दी के मौसम में बन रहा है, बनता है और दिल्ली में बनना शुरू हो गया है, ठीक है। फोर हंड्रेड पे है इस समय एयर क्वालिटी इंडेक्स दिल्ली का, जो गंभीर स्थिति में है। उपरोक्त सभी कथन यहाँ पर सही नहीं है, केवल बी सही है, सी सही है। क्यों सही नहीं है? पहला गलत है क्योंकि नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड अम्ल वर्षा के कारक हैं। और कई बार एग्जाम में प्रश्न बना तो ये तो ठीक है, यहाँ कार्बन मोनोऑक्साइड लिखा है, ये गलत है, ठीक है। बी सही है, सी सही है और गलत है अपना पहला, सारे सही नहीं है तो ए है इसका आंसर। तो विकल्प ए गलत है क्योंकि नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड वर्षा के जल में घुलकर उसे अम्लीय बनाते हैं यानी एसिडिक। तो नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड अम्लीय वर्षा के मुख्य कारक हैं।
ठीक है N O two S O two बहुत पूछते हैं एग्जाम में। वायु में उपस्थित धूल कणों के साथ साथ प्रदूषकों की अधिक मात्रा में उपस्थिति दृश्यता को कम करती है, विशेषकर सर्दी के मौसम में जब जल भी वायु के साथ संघनित होता है, इसे धूम कोहरा कहते हैं और ये बनने लगा दिल्ली में दस नवंबर से। तो बी और सी सही है, ए गलत है। लोग इसको कोहरा समझ रहे हैं जबकि ये पोल्यूशन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए। ओजोन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? विषैली गैस है ओजोन। क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सीएफसी, क्लोरीन और फ्लोरीन से युक्त कार्बनिक यौगिक है और यह सूर्य से आने वाले हानिकारक विकिरणों का अवशोषण करती है ओजोन। सारे के सारे ठीक हैं क्या ये? क्या ओजोन एक विषैली गैस है? बिल्कुल। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन क्लोरीन फ्लोरीन से युक्त कार्बनिक यौगिक है, सूर्य से आने वाले हानिकारक विकिरणों का अवशोषण करती है। सारे के सारे सही है, डी है इसका आंसर। देखिए, ऑक्सीजन के सामान्य द्विपरमाणविक अणु के विपरीत ओजोन विषैली गैस होती है। तो पहला वाला सही है, दूसरा सही है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन क्लोरीन और फ्लोरीन से युक्त कार्बनिक यौगिक है। ओजोन परत जीवों के लिए एक रक्षा परत का काम करती है, यह सूर्य से आने वाले हानिकारक विकिरणों का अवशोषण करती है। तो तीसरा वाला सही है। ये इंपॉर्टेंट ट्वेंटी प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा एक से दो बार। धन्यवाद। इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट पीडीएफ परचेज कर सकते हो, ये नंबर इस पर व्हाट्सअप करके।